हेलो एन वेलकम टू लर्निंग लोकस्ट आज चिन्निम्स एंटनिम्स के लेक्चर में हम 10 वर्स लर्न करने वाले हैं रोज की तरह और 10 वर्स में हमारे सामने है ट्रायम्फ, फिर पुइन्ट, लेमिस, रेवल्ब, कमेंस, एक्सियम, फिर है तेंस्योर, फैलसी, लेट्रिमें टेस्टिफाई, तो हम इन 10 वर्स को या तो इनका सिनोनिम पूछा रहेगा या एंटनिम पूछा रहेगा उस रूप में लोग परेंगे और सबका पनांसियसन लिखाऊंगा सबका हिंदी में, तो फर्स्ट आज का कमेंस, ती ओको पहली बार में पढ़ना है और फिर दूस शुरू करना और इसका बताना है एंटनिम, कमेंस का एंटनिम बताना है, उल्टा मिनिंग का वर्ड बताना है, और ओप्शन्स आपको सामने आ गए हैं, पहला है इसमें फोर ओप्शन्स में पहला है, इन बार में पढ़ने इसको इनिशियेट, इनिशियेट का मतला भी launch, launch का मतलब होता है, शुरू करना, शुरू करना, अरम करना, एक ही है, कोई अंतर नहीं होता है, फिर है kick-off, ट्रेजल वर्ब है, kick-off, kick-off का मतलब होता है, शुरू करना, फिर है conclude, conclude, c-o-n को पहले बार में, और फिर c-l-e-o-d को, conclude को दूसरी बार में, conclude, इसका मतलब होता है, समापन करना, समापन करना, तो आप अभी बता सकते हैं, कि comments, जिसकी हिंदी है, शुरू करना, उसका एंटनिम क्या होगा, definitely एंटनिम होगा, conclude, ठीक है, initiate का उचारा निखलेजिए, initiate, initiate, बाकि सब का आप जानते होंगे, तो इस तरह से पहला word complete किया हमने, comments का इंटनिम, conclude हो गया है, next one, किकफ भी याद रखेगा, एकजाम एक कुछ भी पुछेगा, initiate पुछेगा, चाहिए किकफ पुछेगा, चाहिए कुछ भी पुछ सकता है, comments तो एक माध्यम है, five words learn करनेगा, next one is, axiom, इसका उचान ध्यान देना है, एक और फिर शियम, axiom ऐसे, axiom, axiom का हिंदी चाहिए आपको, axiom का हिंदी बताता हूँ, उससे पहले देख लेजिए कि axiom का पूछ क्या रहा है, axiom का पूछ रहा है, उल्टा मिनिंग का वर्ड पूछ रहा है, axiom का क्या होगा, axiom जो वर्ड है, इसकी हिंदी होती है, सिधान्थ, axiom की हिंदी है, सिधान्थ, और options हैं, आपको बताइए, इसमें से क्या होगा, इसका axiom का एंटनिम, set, पहला है dictum, dictum, dictum का मतलब होता है, कथन, उचारण, dictum, dictum का मतलब, फिर है maxim, maxim, maxim का मतलब भी होता है, कथन, फिर है paradox, paradox, paradox का उचारण है, paradox, paradox की हिंदी होती है, विरोधा भास, और फिर है postulate, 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 postulate का मतलब होता है, swamp, seed, मतलब, जो चीज, सिध करने के जोगत नहीं, तो आप बता सकते हैं अभी, कि axiom का एंटनिम क्या होगा, सिधान्त है, सिधान्त मतलब, मतलब जो बात, सब लोग मानते हैं, परिक्षन करने जोगत नहीं परते हैं, और इसे सब लोग मानते हैं, तो बिरोधा भास नहीं होता है, तो बिरोधा भास इसका, जो nearest, जो most appropriate एंटनिम होगा, paradox होगा, इसका डिक्टम नहीं होगा, डिक्टम मतलब कथन चाहिए सिधा, maximum मतलब कथन चाहिए सिधा, पोस्चुलेश्ट का मतलब स्वयम सिधा, कथन, जिस मतलब जिसको सिध करने की जोगत नहीं हो, यह भी एक सिधान्ति होता है, इस तरह से आंसर होगा, paradox, उन्दिथान्त, इसक इसका डिक्टम नहीं है, खलत सेट किया गया है अंसर, इसका अंसर है paradox, यह नहीं है. नहीं है, जैसर का इंटनिम बताना है, उससे फ़ले सेंसर के हिंदी चाहिए, सेंसर तो वड़ है, सेंसर का मतलब होता है, निन्दा करना का मतलब होता है निन्दा करना ओके इसका अब चाहिए इसका निन्दा करना नहीं निन्दा करना भी होता है यहां निन्दा रखे वर्ब भी होता है निन्दा करना पता सेंसर का वर्ब करूप में भी निन्दा करना मिनिंग होता है और नाउन करूप निन्दा क है इसलिए की हिंदी मान लेंगे अब इसका इंटरियम क्या होगा पहला है फॉल्ट तो आप सब जानते हैं फॉल्ट मतलब होता है वल्टी फिर अपलॉज ए पीपी को पहले बर्ण पढ़ेंगे और फिर एले यूए सी को लॉज इसका उचान होता है ऐसे अपलॉज अपलॉज का मतलब होता है प्रशंसा फिर है ब्लंडर ब्लंडर मतलब यह होता है ब्लंडर ऐसे लिखते हैं ब्लंडर मतलब बरी भूल बरी फिर है कंटेम्ट की हिंदी होती है और मानना ऊपसे लिखता हूं इस तरह से आप देख रहे हैं तो आप मानना इस तरह से आप देख रहे हैं सिंसियोड के एंट्रोम नेंड़ का उल्टा क्या हो बलती तो नहीं होनी है परिफूल नहीं होनी प्रसंसा प्रसंसा होना है इसका निंदा का प्रसंसा कंटम्ट का मतव मानना तो आंसर होना चाहिए बी अप्लॉज सही आंसर है तो हो गया अप्लॉज 24th number word is triumph इसका उचारन सबसे पहले लिख लिख लिजे word है triumph ऐसे लिखते हैं TRI को एक word पढ़ते हैं और फिर U से लेकर H तक इसको triumph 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 का मतलब होता है जीत, वीजय सा मतलब होता है अब इस word का intrinim बताना है हमें तो triumph का intrinim ultra meaning का word क्या होना है तो pride pride का मतलब जानते हैं गर्व pride फिर है failure इसका उचाहन है failure उचाहन करते हैं failure नहीं failure a a a a a a a a failure failure होता है failure मतलब क्या होता है we fall तो अब यह बता सकते हैं तें जवाय जवाय का मतलब होता है अनन कि लिभरेशन celebration मतलब उत्साव तो अब ही आब बता सकते हैं time जिसकी हिंती विजय है इसका ultra meaning का word कौन सा है विफलता वाला इस है तो फेलियर विल बी आंसर, बी नंबर विल बी आंसर अफ इसको, तो 24th is completed, 25th one, F है L L C Y, तो उचान है फालासी, उचान है फालासी, और फालासी है वोखा, इसकी हिंदी है वोखा, अब इसका सिननीम बताना है, आपको पता है, कि कभी सिननीम पुझाता है, कभी एंडनीम, मतलब सब मिक्स रखा है, जान बुझकर, ताकि आपका एटेंशन लेवल स्ट्रोंग रहे एक्जाम के वक्त, तो अब आपको फालासी दियान रखना होता है, कि वोड क्या है और वोड का क्या पुझा जा रहा है, तो सिननीम बताना है आपको फैलसी का, फैलसी मतलब थोखा, अब बताइए, चीट, चीट मतलब होता है पुखा, तेखें, फिर है फ्लॉ, फ्लॉ, फ्लॉ का मतलब होता है, चीट मतलब पुखा, और फ्लॉ का मतलब होता है गल्दी, पिर ट्रीक, ट्रीक का मतलब होता है चाल, और फिर ट्रूथ, ट्रूथ का मतलब आप सब जानते हैं, सचाई, तो इस तरह से फैलसी जिसकी हिंदी है, धोखा, इसका सिन्नि में बताना है, इसी तरह का मीनिंग वाला वर्ड बताना है, तो आंसर क्या हो जाएगा, इट के कि इस साइलेंट होता है, इसको हम उचारण नहीं करते हैं, तो P O I N को एक बढ़ेंगा, पोईन, और फिर एंट, पोईन एंट, यही शुरून बोला था, पोईन, पोईन एंट, यहां करना आएगा पहला इधर, पोईन, पोईन, अधन्न, और फिर एंट, पोईनेंट, पो क्या होता है दील का मतलब पारमिक अब अब इसका सिननीम बताना है इननीमिस का है है हमें बताना है कि फॉइट है है फॉइट मतलब अब पता है और ऑफ इस दूसरा है ब्यूट्फूल यहां पर जो वोड़ है ना आई का उचारां नहीं करते हैं तो बी ये यूट और फूल को फूल ब्यूट्फूल नहीं जिटीटी पूलत होते हैं ठीक है आई होता है ब्यूट्फुलिस का मतलब पता है आपको अंदर या सुन्दर लिख देता हूं कि प्छेर टच टचंग टच टचंग का मतलब होते हैं मार्मिक नहीं मतलत जो यह पल तो बताएं लिए ऊइनट का इसकी हिंदी मार्मिक है इस निम क्या होगा इंट निम होगा आंसर सी होना चाहिए 27 था फ्लेमिस ले मिस ले मिस वर्ड हो क्या और बताना है इस वर्ड का इंट निम क्या होगा मतला अपोजिट वर्ड क्या होगा ले मिस का अपोजिट वर्ड क्या होगा यह बताना ले मिस ऐसे लिखते हैं उस्ताना की हिंदी होती है blemish की हिंदी अब बताइए टैमेज की हिंदी क्या होती है आगहात हिंदी होती है आगहात इसे स्टेन परते हैं स्टेन की हिंदी होती है धाबबा इसकी हिंदी भी होती है और लास्ट में क्या है किलियर किलियर मतलब साफ तो अभी बताइए लेमिस का एंटरिम क्या होगा एक ही है टी नमबर क्लियर अब है ट्वंटी एट नमबर आपको देट्री मेंटल आगे कुछ बताऊं उससे पहले सुन लिए टेट्री मेंटल जब आएगा सिंदी तो इसके साथ प्रेपोजिशन आता है तू प्रेपोजिशन होता है तू है है Żट करता हो ऐडेट्री मेंटल करना है यहां तक एक बर पढ़ना होता हूं दूसरी है दो लाइन हिफिछ दिया है इसका बतानाव है कि इसी के मिनिंग वाला वाड हमें ढूलना है वे फूर आपके सामने वाड से ऑप्शन से इन में से अब रेंड ली का मतलब तो जानते हैं ना फ्रेंड दो बर पर परते हैं फ्रेंड फिर ली मतलब दोस्ताना क्या आको पता है स्मार्ट, स्मार्ट का मतलब अब को पता है, तो स्मार्ट है मतलब क्या है? तो धीमान है, इंटेलेक्च्टुलल का मतलब होता है, बौधिक, तो चरंग ले तता हूं, into sexual sexual into इन हार्मफोल हार्मफोल मतलब क्या होता है हानीकारक सेटीमेंटल का हिंदी बताया नहीं मैंने सिस्काद को सेटीमेंटल का हिंदी होता है हानिक और चाहे हानिकारक हानिकारक तो वर्ड है डेटिमेंट इसका सिन्नी मताना है अब सब का मिनिंग पता हो गया आपको पता है इसका अंसर दी हो जाएगा, खारम फूल हो जाएगा बहुत इंपोर्टेंट वर्ड है 29th नवबर वर्ड है R-E-V-E-A उचारन बहुत असान है इसका उचारन है रेवल इसका रेवल, इस रेवल का बताना है इन रेवल का इंटनिम क्या होगा उल्टा मिनिंग का और वर्ड क्या होगा इन फॉर आप्शन्स में इसके, उससे पहले रेवल की हिंदी पता होना चाहिए रेवल की हिंदी होती है आनंद लेना पुरा निगेटी मिनिंग कहें तो रंग, रलिया, मना बहुत खुस होते हैं तो उस तरह करते हैं चाहिए आनंद लेना तो उसी का ही मतलब होती है कि इसारा कर्दे का अंसर क्या होगा इनिवेज रीजॉइस का मतलब यही होता है अनंद लेना अनंद लेना मतलब चुनना है हमें इंटिनिम चुनना है द्यान रखना है आप वहां पे इसका उचा निखता हूं रीजॉइस पर दें ऐसे मौर्न का मतलब होता है चुक मनाना त्यक्रा यह अप्रेशियेट प्रेशियेट का मतलब होता है प्रसंसा करना और प्रे टी एट ओके इंज्वाय का मतलब पता है अनन्द करना एनिवेज तो अब बताए रेवल का अब एंटिनिम क्या हो सकता है डेफिनेटली बी अंसर होगा इसका नाव लास्ट कोस्टन लास्ट वड़ इस टेस्टी फाइट तोबर में उसका उचान करना है टेस्टी और फिर फाइट और इस वर्ड का इस्टी फाइट का हमें बताना है इननम िसी कि की जैसे मिनिंग वाला और ओप्सन में से एक और ओप्षन क्या होगा तो टेस्टी फाइट हिंधी तो पता होने चाहिए प्रमानित करना प्रमानित करना अब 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 प्रमा इस अप्रूब का मतलब क्या होता है ओप्रूब नहीं करना मतलब ठुक्राना उकना रूप्य परते हैं एक और और एफ आ व अर्म को पूस्ति करना कर ठीक्ष परना इन वैली वैली और फिडेट इन वैलेट का मतलब होता है रद करना का मतलब होता है रद करना इन वैली मतलब रद करना तो अभी बताएए टेस्टीफाइ मतलब प्रमानित करना इसका सिन्निम क्या हो सकता है उस्टी करना हो सकता है सिन्निम इसका और फॉर्म बाके तो कुछ होगा नहीं तो यही सिन्निम है तो आज का लेक्ट्र फिनिस होता है थैंक यू थैंक यू थैंक यू ब